नमस्कार दोस्तों, 3 November 2021 के episode में महल में गौतमा रानी साहिब और बाकी सभी रानियां रानियों के बीच हंसी मजाक चल रहा है और उतने में ही रखमा सबसे कहती है कि Ahilya देवी माँ का दर्शन लेने के लिए गोंधल गई थी, लेकिन अभी तक वो आई नहीं है। और इसी समय Ahilya वहाँ आ जाती है। Ahilya Ahilya का उतरा हुआ मुंह देखकर गौतमा रानी साहिब उसका कारण Ahilya से पूछती है और इसके बाद Ahilya गोंधल के समय रेणु के साथ जो कुछ भी हुआ, लोगों ने रेणु को जो कुछ भी बुला बुरा भला कहा, ये सब कुछ गौतमा रानी साहिब को बता देती है। Ahilya की सारी बातें सुनने के बाद पीछे से बानाबाई कहती है, रेणु तो विधवा है, अब तो उसे इन सब बातों की आदत हो जानी चाहिए थी। अब लोग तो यही कहेंगे ना, वो आखिर एक विधवा है। और उसी की हाँ में हाँ भरते हुए रखमा भी यही कह देती है कि रेणु अब एक विधवा है और उसे पूरी ज़िंदगी ऐसे ही बितानी होगी। इस पर Ahilya गुस्सा होकर कहती है, अगर हम एक स्त्री होकर स्त्री के लिए ऐसी सोच रखेंगे तो बाकी लोगों से हम क्या अपेक्षा रख सकते हैं। इस पर Ahilya को चुप कराते हुए गौतमा कहती है, बानाबाई सही कह रही है और वैसे भी Ahilya तुमने रेणु के लिए बहुत कुछ किया है आज तक, और मैं तो कहती हूँ हद से ज़्यादा किया है। तो अब रेणु के लिए तुम्हें सबसे उलझने की ज़रूरत नहीं है, और वो भी अपने घर के बाहर। तुम्हें अपने परिवार के बारे में भी सोचना चाहिए, तुम राजघराने की रानी हो और Ahilya इस समय तुम्हें किसी और चीज़ पे ध्यान देना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। और ये बात मैं तुमसे बार-बार तो नहीं कहने वाली। और उसके बाद Ahilya को थोड़ा दूर ले जाकर गौतमा कहती है, आज Khanderao को दरबार में समय से पहुंचाने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। हमें पता चला है कि आज बड़े सरकार राजपुताना मुहिम के नेतृत्व का चुनाव करने वाले हैं। और उतने में ही गौतमा को आवाज़ देते हुए द्वारका कहती है, मुझे लगता है अक्का साहेब उस बात के लिए थोड़ी देर हो चुकी है, क्योंकि हम अभी आ रहे थे तब हमें रास्ते में गंगोबा मिले थे और उनसे हमें ये पता चला है कि बड़े सरकार ने राजपुताना मुहिम के लिए हमारे जावई बापू का सेनापति के रूप में चुनाव किया है। द्वारका की ये बात सुनते ही गौतमा चौंक जाती है और झूठ मूठ की हंसी दिखाकर द्वारका को अभिनंदन कह के वहां से निकल जाती है। और दोस्तों यहाँ रेणु रोते रोते बगीचे में फूल इकट्ठा कर रही है और उतने में ही वहाँ परीक्षित आ जाता है और रेणु से कहता है, लोग मंदिर से आने के बाद मुस्कुराते हैं और तुम रो रही हो, हमें सब कुछ पता चल चुका है। तुमने रानी साहिब को यानी Ahilya को क्यों रोका? अगर मैं वहाँ होता। इस पर रेणु परीक्षित से कहती है, क्या करते आप? इस पर परीक्षित कहता है, वैणी साहिब तो राजघराने की रानी है, लेकिन मैं तो ठहरा एक सरदार, एक सिपाही। मैं उन सभी को एक ऐसा जवाब देता कि उसके बाद वो किसी का अपमान करने के लायक नहीं रहते। और आपको उन जैसे लोगों की बातों को दिल से लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अगर आगे से आपको कोई कुछ कहे तो आप मुझे आकर बताइए, मैं उन्हें करारा जवाब दूंगा। और इसके बाद रेणु के चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। लेकिन दोस्तों, चुगलखोर यमुना बाई दूर से परीक्षित और रेणु को बगीचे में बात करते हुए देख लेती है। और यहाँ द्वारका Ahilya को बीच रास्ते में रुका कर पूछती है, कहाँ जा रही हो Ahilya? कहीं तुम बड़े सरकार के पास उनका निर्णय बदलवाने तो नहीं जा रही हो? इस पर Ahilya चौंक कर कह, कहती है, मैं कुछ समझी नहीं। इस पर द्वारका कहती है, Ahilya, अगर सूर्य को मुट्ठी में बंद किया जाए तो उसका प्रकाश बाहर आता ही है। मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानती हूँ, लेकिन अब हमारे जावई बापू यानी गुणोजी Khanderao से बहुत आगे निकल चुके हैं। मैं तुम्हें ये सब बता रही हूँ क्योंकि तुम्हें हर बात हर चीज़ में जीतना होता है। तुम्हें हार कभी पसंद नहीं है और तुम्हें हार कभी मिली भी नहीं है, लेकिन हार का स्वाद कभी चखना भी मत Ahilya, क्योंकि वो बहुत कड़वा होता है। इस पर Ahilya मुस्कुराते हुए द्वारका से कहती है, मैं तो छोटे सूबेदार जी को ये प्रसाद देने जा रही थी। और रही बात सेनापति के चुनाव की, गुणोजी दाजी भी इस परिवार के सदस्य हैं और इस घर के किसी भी सदस्य की उन्नति पर मुझे खुशी ही होगी और मैं उन्हें तहे दिल से शुभकामनाएं भी दूंगी। और क्या है ना मंजली आई साहिब, मुझे बाबा साहेब ने एक बात सिखाई है कि लड़ने से पहले हार मानना और प्रयास करने से पहले हथियार डालना यह holkar परिवार की परंपरा नहीं है और मैं भी उसी परंपरा का पालन कर रही हूँ। मेरे पति के भविष्य की चिंता करना और उनका भविष्य समृद्ध बनाना ये मेरा धर्म है। ऐसा कहकर Ahilya वहाँ से निकल जाती है। और यहाँ यमुना परीक्षित के बगीचे के जा-, बगीचे से जाने के बाद रेणु के पास जाकर उसे भला बुरा कहने लगती है। वो उसे कहती है, तुम्हें थोड़ी भी शर्म नहीं आती, एक विधवा होकर एक पुरुष के साथ हंसकर बातें करती हो। इस कर, इस पर रेणु यमुना से कहती है, पर परीक्षित जी तो मुझे अपना अच्छा दोस्त मानते हैं। इस पर रेणु को यमुना कहती है, पराए मर्दों के साथ दोस्ती बनाने का तुम्हें बहुत शौक चढ़ा है ना, आज मंदिर में इतना सब कुछ हुआ फिर भी तुम्हारी अकल ठिकाने नहीं आई। ऐसा कहकर यमुना वहां से निकल जाती है और इसके बाद बेचारी रेणु रोने लगती है और मन ही मन कहती है, शिव जी और कितना अपमान और ताना सहन करूं मैं, क्या गलती है मेरी कि मैं एक विधवा हूँ। और यहाँ Ahilya Khanderao के कक्ष में पहुंच जाती है और Khanderao को प्रसाद देने लगती है, लेकिन Khanderao अपना मुंह छुपाते हुए Ahilya से कहता है, तुम क्यों गई मेरे लिए मंदिर, मैं तो उस योग्य भी नहीं हूँ, मैं तुम्हें दिया हुआ वादा भी निभा नहीं पाया। Ahilya, क्या तुम्हें मुझ पर गुस्सा नहीं आया? इस पर Ahilya Khanderao को समझाते हुए कहती है, मुझे आप पर गुस्सा आया, लेकिन इसलिए नहीं कि आपने मुझे दिया हुआ वादा तोड़ दिया, बल्कि इसलिए गुस्सा आया क्योंकि आपने अपने आप को जख्मी कर लिया। इस पर Khanderao उदास होते हुए कहता है, खुद को इतना जख्मी करने के बाद भी इस तलब ने मुझे अपनी ओर खींच ही लिया। अभी भी मेरा पूरा बदन ऐसे सुन्न पड़ा हुआ है जैसे मानो मेरा पूरा शरीर ही मुझसे बगावत कर रहा हो और मुझे इस युद्ध में जीतने ना दे रहा हो। इस पर Ahilya Khanderao को समझाते हुए कहती है, आपने इतने बड़े बड़े दुश्मनों को मात दी है, फिर ये लत तो आपके लिए बहुत छोटी बात है। दोस्तों, यही आज का episode खत्म हो जाता है। आगे के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए। धन्यवाद।